इंडिया में क्रिकट का क्रेज हर एज ग्रूप में देखा जाता है जैसे कि आप सबको पता है IPL शुरू हो चुका है और IPL में हर टीम किसी ना किसी की फेवरेट जुरूर होती है IPL को इंडिया में as a festival देखा जाता है हम सबकी IPL में एक फेवरेट टीम होती है और उसको हम बहुत cheer करते हैं पर उन टीम में जो captains हैं या उनके जो players हैं उनका जो backbone है वो है उनका physical strength मैं Dr. Varun Vasil आपको उसी के बारे में इस वीडियो में बताऊंगा कि उनकी physical strength क्या है और वो कौन सी muscle training करते हैं जिसे वो fit रहते हैं और आपके favorite player बनते हैं इस वीडियो में हम बात करेंगे आपकी 8 favorite teams और उनके 8 captains की जो उनकी captains की physical strength है और muscle power है सबसे पेले माते हैं MR. सब से पहले हम infinite है अपने इंडियन कैप्टन यानिकी विराट कोली जिनकी टीम है RCB उनकी स्ट्रेंथ क्या है उनका फिटनेस लेवल सबसे अच्छा है और सबसे जबरदस्त है उनकी स्ट्रेंथ है कवर ड्राइव सिगनेचर शॉट अब कवर ड्राइव में वह बैलेंस को बहुत यानिकी रोईट शर्मा की उसका सिगनेचर श्रॉट है पुल्शोट तो फुल्शोट में कौन से मसल्स यूज करता है यह हम बताएंगे इस पूल्शॉट में रोईट शर्मा के इंटेर्नल और एक्स्टर्नल उब्लीक्स यानिकी जो एबडमाईल मसल्स वह सबसे यूज है उनका square cut तो square cut में कौन से muscle use होते हैं और गौदम गंबीर की strength क्या है उसके बारे में बात करेंगे square cut में सबसे पहले वो अपने left foot की तरफ weight shift करते हैं और अपना wrist work use करते हैं यानि कि उनकी strength है उनके wrist muscles और उनका core muscles जो उनको balance में help करता है next आएंगे हमारे Rajasthan Royals के captain यानि कि Ajinkya Rahane Ajinkya Rahane अपनी short height की वज़े से जो कि उनको बहुत help मिलती है उनके strength shot uppercut में उनका signature shot है uppercut जिसमें उनके wrist muscles और उनका shoulder सबसे ज़्यादा use होता है uppercut में उनका head यानि कि neck का balance और साथ में shoulder और wrist के muscles यह सबसे ज़्यादा use होते हैं जिसमें उनकी strength है shoulder और wrist तो Ajinkya Rahane की strength हुई उनके chest muscles, shoulder muscles और उनकी wrist और साथ में उनका neck control जो की uppercut में सबसे ज़्यादा useful होता है अब बात करते हैं KKR टीम के captain यानि की दिनेश कार्ती की उनकी strength क्या है उनकी strength है उनका favorite shot उनका scoop scoop shot जो की थोड़ा difficult माना गया है उसमें सबसे ज़्यादा muscle यूज़ होते हैं हमारे pelvis के और thigh muscles यानि की back of thigh hamstring muscles यह हमें नीचे बैठने और उपर उठने में help करेगा अब इस shot में दिनेश कार्ती की strength है उनके thigh muscles और उनका pelvis muscles next team आती है Sunrisers Hyderabad जिनके captain है Kane Williamson और Kane Williamson का क्या signature step है यह अब हम देखते हैं वो थोड़े attacking player है और ज़्यादा तर lofted shot मारने में believe करते हैं तो lofted shot में उनका सबसे पहले आता है footwork और उसके बाद balance यानि कि उनके shoulder और उनके जो thigh muscles हैं उनको balance करने के लिए जो उनका core काम आता है वो उनकी strength है बारे next team है चिन्नई सूपर किंग्स जिनके captain है हमारे MS धोनी उनका shot किसको नहीं पता उनका signature shot है helicopter shot जिसमें वो अपने shoulder को सबसे ज़्यादा use करते हैं अब helicopter shot में उनका ये जो back lift है वो सबसे ज़्यादा high होता है और उसके बाद वो shoulder को उपर की और घुमाते हैं और उसके बाद अपने wrist को हलका सा जग देते हैं जिसकी वज़ा से उनका shot सबसे अच्छा माना गया है अब last में आते हम अपने Kings 11 Punjab की captain की और यानि की R. Ashwin की तरफ Offspin में उनका सबसे ज़्यादा strength होती है उनके shoulder muscles में यानि की उनके shoulder flexors बहुत अच्छे होने चाहिए और दूसरा उनका wrist जिससे वो offspin और थोड़ा सा finger roll जिसमें वो offspin ball को ऐसे release करते हैं तो ये था practical demonstration in the ground with players हर एक captain का अलग लग सिक नेचर shot और उनका muscle strength इस वीडियो में आपको clear हो गया होगा कि आपके favorite captain कितनी मिनत करते हैं अपनी physical strength को improve करने के लिए आप भी अगर अपनी physical strength को improve करना चाहते हैं तो हमारा next part देखना मत भूलिए